हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका Electrician Guruji चैनल में स्वागत है। मैं पवन कुमार वर्मा आज आपके लिए लेके आया हूँ श्रेणी परिपथ व समांतर परिपथ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे सभी फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो फ्रेंड वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम जानते हैं कि सीरीज और Parallel combination बहुत से सर्किट्स में प्रयोग किया जाता है। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि ये सर्किट होता क्या है। तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले देखेंगे हम श्रेणी परिपथ। श्रेणी परिपथ क्या होता है? श्रेणी परिपथ, इस परिपथ में दो या दो से अधिक लोड या प्रतिरोध एक ही शाखा के अंदर जुड़े हो। इस परिपथ में लोड या प्रतिरोध एक ही शाखा में जुड़े होते हैं, वही श्रेणी परिपथ कहलाता है, जिससे कि धारा को बहने का एक ही मार्ग मिलता है। देखो फ्रेंड्स, इसमें अगर हम देखें तो श्रेणी परिपथ के अंदर धारा को बहने के लिए केवल एक ही मार्ग मिल रहा है, धारा को कोई दूसरा मार्ग नहीं मिल रहा बहने के लिए। इस परिपथ में धारा को बहने का एक ही मार्ग मिलता है फ्रेंड्स। इस वजह से श्रेणी परिपथ के अंदर धारा का मान हर प्रतिरोध पे समान होता है। सीरीज प्रतिरोध के अंदर धारा का मान होता है फ्रेंड्स जो हर प्रतिरोध के अंदर समान होता है, और वोल्टेज का मान हर प्रतिरोध पे अलग-अलग होता है। जो वोल्टेज होती है V one is not equals to V two is not equals to V three होती है इस फ्रेंड्स इस सर्किट के अंदर। और अब हम जानते हैं कि फ्रेंड्स इस सर्किट के अंदर श्रेणी परिपथ के अंदर सूत्र कैसे आता है, ये जो सूत्र है ये किस तरीके से आता है, ये सूत्र निकालना सिखाता हूँ मैं आपको। हम जानते हैं कि इस परिपथ के अंदर आई होती है वो सबकी समान होती है और जो V होती है वो असमान होती है। तो हम टोटल वोल्टेज निकालेंगे तो हमको पता है किसी भी चीज़ का अगर टोटल निकालना होता है तो हम सारी चीज़ों को प्लस करते हैं। तो हम इसमें V1 जो कि जो कि R1 की वोल्टेज है वो, V2 जो कि R2 की वोल्टेज है वो, और V3, इन तीनों को अगर हम प्लस करेंगे तो हमारे पास टोटल वोल्टेज आ जाएगी। तो टोटल वोल्टेज निकालने का फॉर्मूला होता है V1 plus V2 plus V3। अब हम जानते हैं ओम के नियम के अनुसार V equals to I into R होता है, तो हम वोल्टेज के स्थान पर I into R लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे I into R T, क्योंकि हम टोटल प्रतिरोध निकाल रहे हैं इसलिए हम आर टी लिखेंगे, और जो भी हम वोल्टेज ले रहे हैं उसी वोल्टेज जिसकी ले रहे हैं उसका प्रतिरोध लिखेंगे। मतलब I equals to R one plus I equals to R two plus I equals to R three. हम R one, R two, R three इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम वोल्टेज भी आर वन की, are to की और आर थ्री की ले रहे हैं। अब हमको पता है फ्रेंड्स यहाँ से आई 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 है जो ये कॉमन आ जाएगा, तो फ्रेंड्स I अगर कॉमन आ गया तो अंदर बच गया R one plus R two plus R three. अब हमको पता है आई से ये वाला आई कैंसिल हो जाएगा तो अपने पास बच जाएगा आर टी बराबर R one plus R two plus R three. यही फॉर्मूला हम इस सर्किट के अंदर प्रतिरोध लोड जोड़ने के काम में लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम आगे बढ़ते हैं। समांतर परिपथ। समांतर परिपथ क्या होता है फ्रेंड्स? इस परिपथ में दो या दो से अधिक लोड या प्रतिरोध स्रोत से वोल्टेज से जुड़े होते हैं, जिसकी धारा बहने की मार्ग अलग-अलग होता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से धारा गई, आधी धारा नीचे आ जाएगी, बची कुछ धारा आधी चल जाएगी, आधी धारा फिर यहाँ से इस प्रतिरोध में आ जाएगी, बची धारा आगे चल जाएगी और लास्ट में धारा अगले वाले प्रतिरोध में चल जाएगी। मतलब धारा के यहाँ पे देखेंगे तो मार्ग बढ़ रहा है, यहाँ से मार्ग दो जगह बढ़ रहा है। और समांतर के अंदर हमने श्रेणी के अंदर देखा था कि धारा का कोई भी मार्ग नहीं था, केवल एक ही मार्ग प्रयुक्त हो रहा था हमारे पास। अब हम समांतर में देखेंगे कि समांतर के अंदर आई होती है जो प्रत्येक I one is not equals to I two is not equals to I three. इसके अंदर धारा हमेशा अलग-अलग होती है और वोल्टेज इसके अंदर समान रहती है। तो इसमें देखेंगे हम कि वोल्टेज किस पर, सूत्र किस प्रकार से निकाला जाता है। तो अब सूत्र निकालने का पता है हमको कि हम इसके अंदर I T common, voltage तो कॉमन होती है, तो हम निकालेंगे I T यानी टोटल धारा। टोटल धारा निकालने का फॉर्मूला होता है I one plus I two plus I three. अब हमको फ्रेंड्स पता है ओम के नियम से V equals to I into, अब हमको पता है friends V equals to ohm के नियम से V equals to I into R होता है, तो I बराबर V बटे आर हो जाएगा। तब V बटे आर हो जाता है तो हम I के जगह पे V बटे आर प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पे हम I की जगह V बटे आर प्रयोग करेंगे तो V बटे आर टी, क्योंकि हमें टोटल प्रतिरोध निकालना है, और I one मतलब V equals to R one plus V equals to R two plus V equals to R three. अब हमको फ्रेंड्स पता है कि जब आई वी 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 यहाँ पे सेम है तो हम V को कॉमन निकाल लेंगे, तो V upon R T बराबर V common निकाल लिया तो अंदर बच गया V एक बटे में आर वन प्लस एक बटे में आर टू प्लस एक बटे में आर थ्री।
अब हम फ्रेंड्स पता है हमको कि V से जो इधर वाला V है ये कट जाएगा, तो हमारे पास बच जाएगा एक बटे में आर टी बराबर एक बटे में आर वन प्लस एक बटे में आर टू प्लस एक बटे में आर थ्री। यही फॉर्मूला सर हम समांतर के अंदर प्रयोग करते हैं। किसी भी सर्किट के अंदर अगर दो या दो से अधिक लोड जुड़े हो और वो समांतर में हो तो हम उन लोड को प्रतिरोध, टोटल प्रतिरोध निकालने के लिए यह फॉर्मूला यूज़ करते हैं। और अगर किसी परिपथ के अंदर दो या दो से अधिक लोड श्रेणी क्रम में जुड़े हो तो हम उसमें टोटल प्रतिरोध निकालने का फॉर्मूला ये वाला यूज़ करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है और इससे रिलेटेड और भी अगर कोई क्वेश्चंस वगैरह होंगे तो वो हम आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे और इससे रिलेटेड कुछ और जानकारी है तो वो हम आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। Thank you friends.